बच्चों, वेलकम टू माय चैनल. बेटा आज हम करेंगे Class 8th की साइंस की वर्कशीट, वर्कशीट नंबर 18, जो कि आपकी डेट 2 दिसंबर की है। चलिए आज भी हम मेटल्स एंड नॉन मेटल्स के बारे में पढ़ेंगे। ये चैप्टर बहुत लेंथी हो गया है, हम कितनी वर्कशीट से मेटल्स नॉन मेटल्स के बारे में पढ़ते आ रहे हैं। पहले हमने फिजिकल मेटल नॉन मेटल क्या होते हैं, फिर हमने उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ पढ़ी, फिर केमिकल प्रॉपर्टीज़ पढ़ी, फिर उनका कंपैरिजन पढ़ा। ठीक है, आज हम यूज़ पढ़ेंगे। सबसे पहले हम करेंगे यूज़ ऑफ मेटल्स। चलिए, मेटल्स आर जो मेटल्स शाइनी और लस्ट्रस होती हैं उनको हम यूज़ करते हैं ज्वेलरी बनाने में। For example silver and gold. आपने देखे होंगे ना सिल्वर की, सोने की, चांदी की जो ज्वेलरी होती है, है ना। Metals are use in making machinery, automobiles, airplane and train. देखा होगा भाई, लोहा जो है स्पेशली, है ना, आयरन, आयरन मेटल है ना, वो यूज़ होता है कितनी सारी चीज़ों में, मशीन बनाने में, ट्रेन बनाने में, एरोप्लेन बनाने में। एल्यूमिनियम फॉइल, ये भी देखा होगा आपने। Aluminium and iron sheets are used in making roofs of the house, यानी कि आयरन की जो शीट होती हैं, है ना, उससे जो घर होता है, घर की छत बनाने में यूज़ होता है, और एल्यूमिनियम से भी यूज़ होता है। Aluminium metals are good conductor of electricity, ठीक है, तो वो इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर है, ये तो आप सभी को पता है, इसलिए उनका यूज़ किस चीज़ में किया जा सकता है, to make wiring of electric appliances, जो बिजली का सामान होता है उसमें, जैसे example aluminium. Metals are also good conductor of heat, जो मेटल्स हैं वो कंडक्टर, गुड कंडक्टर, हीट की भी गुड कंडक्टर है, इसलिए उनको यूज़ किस लिए किया जाता है, यूटेंसिल्स बनाने में, है ना, खाना बनाने के जो बर्तन होते हैं, बर्तन होते हैं वो मेटल के ही होते हैं, क्योंकि वो गुड कंडक्टर ऑफ हीट है। जैसे एग्जांपल आयरन एंड एल्यूमिनियम। आपने तवा देखा है ना, लोहे का तवा। Mercury is use in thermometer. Thermometer बेटा, थर्मोमीटर आपने देखा होगा, जब आपको फीवर होता है, आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर एक थर्मोमीटर यूज़ करता है, जिससे आपकी बॉडी का टेम्परेचर उन्हें पता चलता है और उससे ही पता चलता है कि आपको फीवर है या नहीं है, आपके बॉडी का टेम्परेचर कम है या ज़्यादा है। अब हम करेंगे यूज़ ऑफ नॉन मेटल्स। वही नॉन मेटल्स के बारे में पढ़ लेते हैं। Carbon is non metal, non metal है, which is present in all living things, हर चीज़ में कार्बन है। And their product it is used in pencils, coal and batteries. बेटा इसी का एक प्रोडक्ट होता है ये ग्रेफाइट, जो ग्रेफाइट पेंसिल की जो लेड होती है उसमें यूज़ होता है, लेड में, ठीक है। तो पेंसिल हो गया, कोल हो गया, ये कोल और बैटरी, इन सब में यूज़ होता है, कार्बन की ही फॉर्म होता है वो। Phosphorus safely match, safely matches, crackers, germicides and explosive, यानी कि जो फॉस्फोरस होता है वो किस किस में यूज़ होता है, क्रैकर्स वगैरह में। एक्सप्लोजिव मतलब, जैसे बम टाइप में है ना, एक्सप्लोजिव।
सल्फर किसमें यूज़ होता है? Preparation of medicine, gun powder and acid. Sulphur जो है वो मेडिसिन बनाने में यूज़ होता है, गन पाउडर बनाने में और एसिड। नाइट्रोजन मेकिंग फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड्स। आयोडीन जो होता है use for medicinal purpose, medicinal purpose के लिए यूज़ होता है, एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक में काम करता है। जैसे बेटाडीन होता है बेटा, है ना, तो जो बेटाडीन होता है ना, ये आपका एक, एक तरीके से एक ऑइंटमेंट दिया हुआ है इन्होंने, एक लिक्विड भी आता है, ठीक है, जैसे ये है आयोडीन टिंचर, तो ये सोल्यूशन है, ये सब जो है ये मेडिसिन में यूज़ होते हैं ना, चोट लग जाती है तो ये सब हम आपको बेटाडीन, आपने सुना होगा डॉक्टर्स बोलते हैं बेटाडीन्स लगा दो। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन रेस्पिरेशन और बर्निंग ऑफ फ्यूल्स में यूज़ होती है, और क्लोरीन जो होता है वो वाटर प्योरिफिकेशन करने में काम आता है। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। Name any four metals and non metals, write also their uses. तो बेटा आप यहाँ से लिख लेंगे ना, देखिए आप पहले क्या कीजिएगा, सिल्वर और गोल्ड लिखिएगा, फिर डैश डाल के फिर आप लिखिएगा कि they used in making jewellery, ठीक है, ऐसे मेटल हो गए। उसके बाद में आप ऐसे भी लिख सकते हैं एल्यूमिनियम और आयरन लिख के और डैश डाल के फिर लिख सकते हैं used in making roof of house. इसके बाद आप क्या लिख सकते हैं, एल्यूमिनियम लिखेंगे थर्ड और डैश डालेंगे, फिर लिखेंगे used to making wire of electric appliances. इसके बाद आप लिख सकते हैं मरकरी लिख सकते हैं, मरकरी के बाद में लिख सकते हैं मरकरी लिखा आपने और डैश डाल के लिखेंगे it is used in thermometer, making thermometer, ठीक है। ऐसे आप नॉन मेटल का भी लिख सकते हैं। नॉन मेटल में आप कार्बन लिखिएगा, कार्बन डैश डाल के लिखिएगा used in pencil, coal and batteries. इसके बाद आप फास्फोरस लिखिएगा, used in safety matches, crackers और इसमें सल्फर का आप ऐसे लिख लीजिएगा, नाइट्रोजन, आयोडीन, चार चार लिखना आप लिख ले, लिख लेना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है, why food cooking vessels are made up of metals. जो खाना बनाने वाले बर्तन होते हैं वो मेटल्स के क्यों होते हैं? Because they are good conductor of heat, ठीक है। सेकंड का आप यहाँ से लिखेंगे, metals are also good conductor of heat, so they are used in utensils for cooking purpose. ये आप सेकंड का आंसर यहाँ से लिख देंगे, ठीक है। थर्ड है why burning of crackers are harmful. तो ये आप अपने हिसाब से इसका आंसर लिख सकते हैं कि जो पटाखे होते हैं उनको जलाना हार्मफुल क्यों होता है। आप इसमें लिखेंगे बिकॉज दे आर एक्सप्लोजिव, ठीक है। आप इसका आंसर ऐसे लिख सकते हैं थर्ड का, because they are explosive and, ठीक है, एंड के बाद में आप लिखेंगे and, and fire crackers are, and लिख सकते हैं and noise air pollution can caused by cracker, ठीक है, आप क्या लिखेंगे, because they are explosive and noise air pollution can caused by, can क्या कॉज्ड बाय, ठीक है, आप लिखेंगे air pollution are caused by crackers, ये आपका आंसर हो गया। इसके अलावा भी आप बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हैं कि जो आपके लिए ये हार्मफुल है, ठीक है। फोर्थ है what is the use of thermometer. Thermometer से हम क्या करते हैं भाई, थर्मोमीटर से आप बॉडी का टेम्परेचर देखते हैं, तो आप लिखेंगे thermometer is used for measuring, measuring temperature, ठीक है, T E M P E R A T U R E, ठीक है, it is used for measuring temperature, body temperature भी लिख सकते हैं हम। चलिए फिफ्थ है आपका which non metal is used for preparation of a medicine used for healing of wounds. Wounds को हीलिंग, हील करने के लिए कौन सी मेडिसिन आपकी यूज़ होती है, ठीक है, तो आप इसमें फिफ्थ का आंसर लिखेंगे यहाँ से आयोडीन, ठीक है, iodine is use for medicinal purpose as antiseptic and ID antibiotic. Fifth, आपको सिंपल नाम ही लिखने हैं तो आप आयोडीन ही लिख दीजिएगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आई हो, तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। Thank you.